टेकनिकल नाथ में आपका स्वागत है मेरे पास है Realme C33 अगर आप भी Realme C33 यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज फूल होने वाला है तो इस वीडियो को आप लाज तक जरूर देखे डिवाइस को स्वीच आप कैसे करना है तो इसके बाड़े में जानते हैं तो मैं जब पाबर की को प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहां Google Assistant आ जाता है तो मैं यहां से इसे बेख कर लेता हूँ इसके लिए एक shortcut है पाबर की और Volume Up की दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे और देख सकते हैं पाबर आप का ओप्शन आ गया आपने देखा पाबर आप करने के लिए मुझे पाबर की और Volume Up की दोनों को एक साथ प्रेस करना पड़ा यदि डिवाइस को और सिर्फ और सिर्फ पाबर की से पाबर आप करना है इसके लिए मुझे शेटिंग को ओपन करना है यहां से मैं शेटिंग को ओपन कर लेता हूँ और यहां थोड़ा स्क्रॉल डॉन करके नीचे आ जाता हूँ सिश्टम, सिश्टम को ओपन करना है और उपर से सेकेंड एमर पे देख सकते हैं Gesture Gesture को ओपन करना है hold for assistant ये on है इसे मुझे off कर देना है अब मैं power key को प्रेस करता हूँ और देख सकते हैं power off का option आ चुका है ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like जरूर करें